साथियों, हम जिस राष्ट की आराधना करते हैं, हमारा वो भारत केवल एक बावगोलिक बूखन्ड मात्र नहीं है, हमारा भारत एक जीवन्त विभूती है, एक चिरंतर चेतना है, एक अमर अस्तिक्व है जब हम भारत कहते हैं, तो सामने स्वास्वत संस्कृति का चित्र उभर आता है, जब हम भारत कहते हैं, तो सामने विर्ता की विरासत उठखडी होती है, जब हम भारत कहते हैं, तो सामने पराक्रम की परिपाटी प्रखर हो उगती है कि एक ऐसी अजस्त्रधारा है जो एक और गगन चुम्बी हिमाले से प्रश्टूटित होती है तो दूसरी और हिंद महा सागर में समाहित होती है अतीत में असीम लप्टे उठी विश्व की कितनी ही लहल हाती सब बताएं रेगिस्तान से विरान हो गई लेकिन भारत के अस्तित्व की ये सांस्कृति धारा आज भी अविरल है अमर है और मेरे जवानों एक राष्ट कब अमर होता है राष्ट तब अमर होता है जब उसकी सम्तानों को उसके वील बेटे बेटियों को अपने सामर्थ पर अपने संसाधनों पर परम विश्वास होता है राष्ट तब अमर होता है जब उसके सैनिकों के शीष हिमाले के सिर्ष सिखरों की तरा उतंग होते हैं एक राष्ट कब अमर होता है जब उसके संथानों के बारे में कहां जा सके कि चलंतू गिरियह कामम युगांत पवनाहता है कुछे रपी कुछे रपी नचलत्यव धिरा नाम निश्चलाम मनः यानि प्रलय काल के तुफानों से विशाव परवद भले ही क्यों न उखड जाए लेकिन आप जैसे धीरों और वीरों के मन अडिग अटल और निश्चल होते हैं इसलिए आपकी भुजाओं को आपकी भुजाओं का सामर्थ हिमाले की दुर्व उचाईयों को नापता है आपका मनस्वी मन मरुज थलों की मुस्किलों का सभलता से मुकाबला करता है आपके असिम शोर्य के आगे अनंत आकास और असिमित समंदर गुटने टेक पे हैं कारगिल का कुरुक्षेत्र भारतिय सेना के इस पराक्रम का गुलन गवाँ बन चुका है ये द्रास ये बटालेक और ये टाइगर हील ये गवाँ हैं कि पहाड़ों की उचाईयों पर बैठा दुश्मन भी भारतिय सेना के गगन चुम्बी साहस और सौर्य के आगे कैसे बोना बन जाता है जित देश के सहनुकों का शावर्य इतना अनंत हो उस राश्ट्र का स्तित्व अमर और अटल ही होता है